Hello everyone, I am Sachin और आज की इस वीडियो में मैं जो आप सभी स्टूडेंट्स का एक बहुत ही कॉमन डाउट था कि अगर आप sol में admission लेते हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी sol, तो आपको किस कॉलेज में admission मिलता है? क्या आप कॉलेज अपनी मर्जी से सेलेक्ट कर सकते हो, नॉर्थ कैंपस के कॉलेज या साउथ कैंपस के या ऑफ कैंपस के, जैसे आप दिल्ली यूनिवर्सिटी रेगुलर में admission लेते हो? क्या sol के अंदर आपको ऑप्शंस मिलते हैं कॉलेज चूज करने के, या कॉलेज आपका कौन सा है, ये आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी कोई भी क्वेरी या डाउट हो तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। और आगे बढ़ते हैं अब हम। सो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, sol का मतलब है स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग, यानी कि ये एक ऐसा आपका रहने वाला है मोड पढ़ाई का जिसमें आपको कॉलेज नहीं जाना होता, ठीक है। आपको क्या करना होता है कि आपकी घर बैठे सारी पढ़ाई होती है। इसका नाम ही ओपन लर्निंग है। ओपन का मतलब ही यही है कि आपको कहीं जाना ही नहीं है। तो नंबर वन, मैं आपको पहले ये बताऊं कि क्या sol एक यूनिवर्सिटी है आपकी? sol university नहीं है, sol खुद एक कॉलेज है, ठीक है। क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर मैं अगर आपको आगे बताऊं, ठीक है, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि sol में आपको कौन-कौन से कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं। एक तो आपका बीए प्रोग्राम है, बीकॉम है, बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस है, बीए ऑनर्स इंग्लिश है, बीकॉम ऑनर्स है, और इस साल से सन 2022 से आपके जो है बहुत सारे नए कोर्सेज भी ऐड हो रहे हैं, library sciences, economics honours, MBA, BBA, so बहुत सारे कोर्सेज और भी आ रहे हैं। अब बात की जाए कि sol आखिर है क्या। sol university of Delhi के अंदर ही एक कॉलेज है, ठीक है, ये कोई अलग यूनिवर्सिटी नहीं है। जैसे कि इग्नू एक यूनिवर्सिटी है, sol university नहीं है। अब बात आती है तो sol है क्या भाई? तो देखिए sol के अंदर मैंने आपको जैसा कि अभी बताया था, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर 70 प्लस colleges हैं, और यहाँ पे sol क्या है कि सिर्फ आपका एक वो चीज, मतलब एक ऑफिस टाइप से है, ठीक है। sol में आपको क्या करना होता है कि जो आपका, अगर मैं आपको बताऊं, नॉर्थ कैंपस और साउथ कैंपस, जितने भी नॉर्थ दिल्ली वगैरह के जो बच्चे हैं उनके लिए नॉर्थ कैंपस में sol ने अपना ऑफिस बना रखा है, अपनी बिल्डिंग बना रखी है। जितने भी साउथ कैंपस के बच्चे हैं उनके लिए साउथ में बना रखी है। जब आप अब फॉर्म फिल करते हो तो आपको ऑप्शन नहीं दिया जाता वहां पे कि आप कौन से कॉलेज में admission लोगे या क्या आपको करना है। आपकी जो पढ़ाई होती है वो कहाँ होती है, जो डीयू के जो रेगुलर colleges होते हैं उनमें से जो शनि, संडे और शनिवार जो छुट्टी वाले दिन होते हैं, तो sol अपनी वेबसाइट पे कुछ colleges के नाम डाल देगा कि ये colleges जो हैं वो sol से एफिलिएटेड हैं या sol की क्लासेस वहां पे लगेंगी। सो आप क्लासेस लेने उन colleges में जा सकते हो। उसमें कोई ये नहीं है कि आप किसी एक, जैसे फॉर एग्जांपल आप श्यामलाल कॉलेज में admission ले रहे हो, ठीक है, या देशबंधु कॉलेज में आप admission ले रहे हो, आप खुद से चूज नहीं कर सकते। आपके जो भी एड्रेस के अकॉर्डिंग जो भी आपका वहां पे होगा भाई आपको दिख जाएगा, आप कहीं भी जाके आप क्लास ले सकते हो। कॉलेज क्या है भाई, कॉलेज आपका sol ही है। आपको ये नहीं देखना कि आपका कॉलेज कौन सा है। कॉलेज का मतलब है जहां से आपका सारा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क वगैरह होगा। सो sol ही आपका कॉलेज है।
बात की जाए क्लासेस आपकी कहाँ होंगी, सो वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के कुछ colleges को सेलेक्ट किया जाता है एसओएल के लिए, जहाँ पे वो स्टडी सेंटर बनाए जाते हैं। और वहाँ पे आपको एक चीज़ और बता दूं मैं, ठीक है, अगर आप यहाँ पे ध्यान दो कि एसओएल एक यूनिवर्सिटी नहीं है, आपको बता दिया है मैंने। So where is your college now, so SOL is only your college, ठीक है, एसओएल ही आपका कॉलेज है। और आप खुद से जो है, जैसे कि डीयू के जो colleges के नाम आते हैं वो आप चूज नहीं कर सकते। स्टडी सेंटर आपको बता दिए जाएंगे, कहीं पे भी जो आपको सूटेबल लगे, आपके घर के आसपास है जो आपको दिख रहा है लिस्ट में, आप जाके क्लासेस ले सकते हो, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल सा मामला है भाई एसओएल का, जो मैंने आपको समझा दिया है। और अगर मैं आपको बताऊं एग्जाम कहाँ पे होंगे, सो भाई एग्जाम वगैरह जब भी आपके होते हैं तो आपको सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे, नोटिफिकेशन आ जाता है, आपका एडमिट कार्ड भी आ जाता है, उस पर एग्जाम सेंटर भी लिखा होता है कि आपका एग्जाम कहाँ होगा। अटेंडेंस की बात की जाए तो मैंडेटरी नहीं होती, यहाँ पे आपको अटेंडेंस मेंटेन करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग है। जो मजबूर है वही यहाँ पे आता है पढ़ने, ठीक है, जिसको टाइम नहीं होता या कोई और दिक्कत होती है। सो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी कि भाई नॉर्थ कैंपस में क्या सर मुझे admission मिलेगा एसओएल में, क्या मुझे साउथ कैंपस में मिलेगा? भाई यहाँ पे आप इसको डीयू का रेगुलर मत समझो, डीयू का रेगुलर मत समझो, एसओएल ही आपका कॉलेज है, ठीक है। एक नॉर्थ में इसका ऑफिस है, एक साउथ दिल्ली में है। आप अब ये देखो कि आपके हिसाब से घर के पास कौन सा पड़ता है, आपको वहां पे जाके बस क्लास लेनी है और कुछ नहीं करना। वो भी नहीं लेनी तो मतलब घर पे बैठिए, ओपन मोड है सारा। तो ये सारा इसका मामला है एसओएल का, जो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। बार बार आप ये सवाल किसी से भी मत पूछिएगा कि हमारा एसओएल में कौन सा कॉलेज मिलेगा। भाई एसओएल खुद आपका कॉलेज है, आपको स्टडी सेंटर के बारे में बता दिया जाएगा कि कहाँ पे आपको जाके क्लासेस लेनी है। तो आज की अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि क्या आप और वीडियोस ऐसी चाहते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।